हेलो एंड वेलकम माई यूटूब चैनल फ्रेंड्स देखे आज मैं आपके साथ मैंकरम का बहुत ही ब्यूटिफुल ब्रेस्टेट का डिजाइन लेकर के आई हूँ आप मार्केट्स तो ब्रेस्टेट खरीते ही होंगे लेकिन यह आप देखे घर बैठे बहुत ही कम सामान क साथ में बहुत इकम समय में इसको आसानी से बना सकते हैं और देखे बहुत ही ब्यूटिफुल लगता है यह इस तरीके से देखे आप इसको धीडा और टाइट भी कर सकते हैं आराम से आराम से इसको आप पहन भी सकते हैं इस तरीके से पकड़के टाइट भी कर दिजिए देखिए बहुत ब्यूटिफुल लगता है ये तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं तो देखिए फ्रेंड्स इस ब्रेसलेट को बनाने के लिए मैंने याप पर येलो गलर का मैकरम लिया है देखिए फोर कॉड ली है वनवन मीटर की और एक ये जो है 20 से 30 सेंटी मीटर का एक्स्ट्रा कॉड लिया है तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं तो देखिए सबसे पहले में क्या करना है चारो को आईसे पकड़ लेना है एकवल करके और लगभग इतना दूरी पर हम यहाँ पर इसमें एक सिम्पल सी नॉट लगाया देते हैं यह दिखे इस तरीके से तो देखिए नॉट हमारी लग गई है मैं अच्छे से धागो को खीच लेना है नॉट को टाइट कर लेना है एककोल कर लेना एक दम यह देखिए दोनों साइट से हम धागो को अच्छे से खीच देंगे अब हम इसको इस तरीके से रखके पिन अप कर देते हैं अब देखिए पिन अप करने के बाद में अब हम यहां पर एक स्क्वेर नॉट लगाएंगे यह देखिए एक स्क्वेर नॉट लग गई हमारी अब एक बार हम और सिर्फ एक साइट से ही नॉट लगाएंगे यह देखिए इस तरीके से पहले एक नॉट लगा है फिर सिर्फ एक साइट से नॉट लगा करके ऐसे छोड़ देंगे अब हमें क्या करना है जो हमारे सेंटर वाले कॉर्ड हैं उनको हमें बाहर की तरफ कर लेना है यह देखिए इस तरीके से और जो बाहर वाले कॉर्ड हैं उनको अंदर की तरफ कर लेना है और नॉट लगा देनी पहले हम नॉट लग इतना दूदी पर हम यहाँ पर नॉट लगा देंगे बिल्कुल हमें नॉट को चिपकाना नहीं है यह देखे इस तरीके से एक कोल रखना है बिल्कुल यह मरें एक नॉट लग गई है फिर हमें यही कर रिपीट करना है बीच वाले कोड को बाहर की दरफ कर देना है और बाहर वाले कोड को बीच में करके फिर से नॉट लगा देनी है उतना ही दूरी पे नौट लगाना है जितना दूरी पे हमने उपर लगाया है बाद में हम सेंटर वाले धाको को थोड़ा-थोड़ा सा खीच देंगे ताकि ये एकदम बराबर डिजाइन बन जाए ये के ऊपर हुआ सेम ओगया फिर में रेपीट करना है अंदर वाले धागों को बाहर की तरफ और बाहर वाले धागों को अंदर कितरफ दरके नौट लगानी है तो इसा ही न्नोट लगाएंगे पर जितना हमारा हाथ के कलाई है उतना आप एक उतना कम लगाएंगे। जइनगा हाथ को कॉटिंग लगाँगी। बेंगाने और दो दो, उस जो उपज़र है, उ सो जर पमें कि अगे आ यह हैं आगे तक नोट लगाते जाना है फिर हम बाहर वाले धागों को अंदर के तरफ ले लेंगे अंदर वाले धागों को बाहर के तरफ कि यह की बस्ता है जितना दोजी है इनको मेंटेन करना है चोटा बड़ा नहीं करना है नहीं तो डिजाइन अच्छा नहीं लगेगा फिर देखिए एक और बता जिती हुए अंदर वाले जो हमारे कॉर्ड है उनको बाहर कर देना है और बाहर वाले कॉर्ड को हमें अंदर की तरफ ले लेना है इस तरीके से और नॉट लगा देनी है आपर बहुत ही सिंपल है बहुत ही आसान है यह अज़िए यह देखिए वन यह वाले नॉट हम छोड़ देते हैं 123456 लगी अभी मैं अपने हाथ पर रखके देखती हूं यह देखिए अभी भी छोटा है तो हम एक नॉट और यहां पर लगा लेते हैं जाले बहाँ बहाँ पर लेते हैं कि यहां पर हम टोटल एट नॉट लगाएंगे आठ गाठे लगाएंगे तो यह देखिए लास्ट गाठ है हमारी है तो देखिए मैंने यह गाठ भी लगा लिए तो हमाई टोटल वान टो त्री पोर फाइफ सिक्स सेवर एट नॉट लग गई है तो एट लगाएं या आप अपने हाथ के एकॉर्डिंग जब भी बनाईए आपकी दस लगे या फिर आठ से कम छे साथ लगे जितना भी नॉट लगाएंगे लास्ट वानप लगाएंगे तो यहां पर एक नॉट लगाने के बाद में पिर एक बार हाफ नॉट और लगाया था यहां पर भी हम लास्ट में जब हम लास्ट क Kommand नौट लगाएंगे तब भी हमें यह करना है जब हमारी नौट लग जाएगे उसके बाद में हम फिर से एक बार और नौट लगाएंगे तो हाफ नौट का मतलब है एक साइड से अब नौट लगाईए यह देखे इस तरीके से अब यह हमारा कंप्लीट हो गया है बनके अब जैसे हमने इस साइड में यह नौट लगाई थी वैसे हम यहाँ पर भी सभी धागों को पकड़ करके एक नौट लगा देंगे बिल्कुल जहां पर यह नौट लगाईए वहीं पर जाके लगानिया में कि देखे इस तरीके से नौट हमारी लग गई है आप में क्या करना है इससी में दो धागे हमें रखने हैं और दो धागो को हम कट कर देंगे यहें तर कि अच्छे से धागों को पहले टाइट कर लीजेगा यसाई भी देखे तो इस सभीरिक एह हमदोड हां रखेंगे अपने और दो दागों को कट कर देंगे कोई भी आप दो दागे रिख लिजए और दो कट कर दीजियें बिल्कुल यहां पास से कट करेंगे और को स्टीच कर देंगे यहीं पर यहीं जैसे हमने इदर कट करके स्टिच कर दिया वैसे हम इस साइड की भी धागों को कट करके यहां पर दो को स्टिच कर देते हैं तो देखिए हमने दोनों साइड के धागों को कट करके स्टिच कर दिया है दो दो धागे रहे गया वमारे पास जितना मारे इधर धागे हैं उदर इस दोनों साइड में हम अपने धागों को बराबर कर लेंगे इस साइड में हमारे धागे ठीक हैं इधर के बड़े हैं तो हम यहां पर इनको भी कट कर देते हैं अब हमारे दोनों साइड में धागे देखे बराबर हो गए हैं आप हमें दोनों धागों को पकड़ेंगे को पकड़ करके हमें मिलकुल किनारे पर इसमें भी एक नॉट लगा देनी है इस तरीके से और इस साइड भी हम यही करेंगे विलकुल किनारे पर नॉट लगाएंगे हम यह और जो हमारे धागे हैं इनको हम हलका सा मेल्ट कर देंगे तक यह खोले नहीं इस तरीके से अब हम इसको ऐसे रखेंगे इस तरीके से हमें रखना है एक दूसरे के उपर और जो हमने एक्स्ट्रा कॉट दिया था यह यह 20-30 cm का उसको हमें लेना है और इस तरीके से देखे दोनों धागों को पहले हम एक दूसरे के उपर रखेंगे और फिर यह धागा दूनों धागों के नीचे से निकालना है इदे के पहले इनको में क्रॉस करके दुसरे के उपर रखना है फिर यह जो एक्स्ट वाला कॉड लिया था उसको हमें इसके नीचे से तरीके से निकालना है और एक यह सिंपल नॉट लगा देना है कि इस तरीके से सिंपल नॉट लग गया है अब यहां पर हम स्क्वेर नॉट लगा देंगे एक यह थी कि एक स्क्वेर नॉट लग गया हमारा है अब हम गया करें इसमें एक और जैसे हमने यहां पर नॉट लगाए था हाफ नॉट एक हाफ नॉट और लगा देंगे यहां पर कि इस तरीके से यह लग गया है अब हम यह दोनों धागों को कट करके स्टेच कर देंगे पीछे कि दोनों धागे मारे काटों के स्टेच हो चुके हैं आप यह आसानी से ऐसे खीच जाएगा तो देखिए अच्छे से हमारा पूरा ब्रेसलिट बन चुका है अब हम इसको हाथ में देखिए डाल के देखते हैं यह देखिए इस तरीके से आप इसको खीच भी सकते हैं हलका से लगते मेरा धीला ही है एक नॉट इसमें और भी कम लगना था यह देखिए बिल्कुल बन करके रेडियो हो चुका है बहुत ही ब्यूटिफुल लगता है यह आप इसको किसी भी कलर में बना सकते हैं अब असानी से देखिए धीला कर गया इसको उतार भी सकते हैं तो दिखिए फ्रेंड्स कैसा लगा मेरा वीडियो प्लीज मुझे कमेंटर के जरूर बताएं अगर पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक स